Hare Krishna, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आज के इस विशेष सत्र में, जिसमें हम बात करेंगे कृतज्ञता के बारे में। और अभी अभी srila prabhupada की व्यास पूजा कल ही गई है, 127th birth anniversary srila prabhupada की। तो आज हम srila prabhupada का भी गुणगान करेंगे और उनकी ये जो एक क्वालिटी है कृतज्ञता, उसके बारे में srila prabhupada Guru Maharaj क्या कहते हैं वो समझेंगे। और मैं आप सब लोगों से भी आग्रह करूंगा कि आज का सत्र मैंने शॉर्ट रखा है ताकि हम सब मिलके srila prabhupada का गुणगान कर सकें। तो आप सब भी मैं आग्रह करूंगा कि जो जो स्पीकर्स बोलना चाहते हैं वो चैट बॉक्स पर डाल दें, और तब तक कुछ पॉइंट्स भी आप सोच के रख सकते हैं, या कोई प्रभुपाद से रिलेटेड कोई स्टोरी, कोई एनेक्डोट, कोई आपका पर्सनल रियलाइजेशन जो आपका हुआ हो। मैं चाहूँगा कि आज हर कोई थोड़ा थोड़ा बोले srila prabhupada के बारे में, क्योंकि जब हम किसी शुद्ध भक्त के बारे में चर्चा करते हैं तो हमारा हृदय भी शुद्ध होता है। इसीलिए आज का सत्र का नाम हमने रखा है ग्लोरीफाई टू प्यूरिफाई। ग्लोरीफाई करना है srila prabhupada को और प्यूरिफाई करना है अपने हार्ट को। तो पहले मैं इस सेशन को ओपन करता हूँ। We will discuss something about gratitude. ये Gratitude क्या चीज़ है, कृतज्ञता क्या चीज़ है। तो एक कथा आती है भागवतम के अंदर और कृष्णा बुक के अंदर, हम सब ने पढ़ी है कि कैसे एक असुर है जिसका नाम है भौमासुर, और वो भौमासुर हर जगह उत्पात मचाए हुए हैं और इतना ज़्यादा उत्पात मचाए हुए कि सारे देवता भी उससे परेशान हैं। तो भगवान श्री कृष्ण उस समय द्वारका में रह रहे हैं। तो ये सारे जो देवता हैं, इंद्र हैं, सब देवता पहुंच जाते हैं उनके पास में रिक्वेस्ट करने के लिए, हाथ जोड़ के उनको रिक्वेस्ट करते हैं कि भौमासुर हमें बहुत ही तंग कर रहा है और आप ही अकेले हैं जो भौमासुर से हमें रक्षा कर सकते हैं हमारी, या हमें उससे छुटकारा दिला सकते हैं। तो भगवान तो बहुत ही कृपालु हैं, तो भगवान कहते हैं ठीक है, इंद्र और सारे देवताओं को कहते हैं कि ठीक है, हम आपके लिए कुछ करेंगे। और वो गरुड़ जी पे बैठते हैं और सत्यभामा जी उनके साथ में हैं, और वो जाते हैं। और फिर हमें सबको पता है कि किस प्रकार से भौमासुर का वो वध कर देते हैं। अब जब भौमासुर का वध हो जाता है तो भौमासुर कुछ चीज़ें यहाँ वहाँ से चुराई होती हैं, उनमें से एक चीज़ है इंद्र की जो माँ है उनके कुंडल उसने चुराए हुए हैं। तो भगवान चाहते तो अब मार दिया भौमासुर को, वापस द्वारका आ जाते सत्यभामा के साथ, लेकिन उन्हें लगा कि कुंडल मिले हैं तो इनको राइटफुल ऑनर के पास दे आते हैं। तो वो क्या करते हैं, वो बैठते हैं अपने गरुड़ में और सत्यभामा भी उनके साथ में, और वो पहुंच जाते हैं स्वर्ग। भगवान पहुंच जाते हैं अलकापुरी, और अलकापुरी में पहुंच के इंद्र को वो कुंडल देते हैं। तो इंद्र बिल्कुल झुक जाते हैं उनके सामने और बिल्कुल अपना जो उनका किरीट है, जो मुकुट है, वो बिल्कुल उनके चरणों में लगा देते हैं कि आपने भौमासुर से हम सबकी रक्षा की और मेरी माँ के ये कुंडल भी आप रिटर्न कराए।
और फिर उसके बाद वो निकल रहे होते हैं तो गार्डन है हेवनली, बहुत सुंदर गार्डन्स हैं वहाँ पे। तो उस गार्डन में पारिजात का एक वृक्ष लगा हुआ है। उसके पहले पारिजात का एक फूल उन्होंने सत्यभामा को दिया था और वो उन्हें बहुत अच्छा लगा था। तो वो कहते हैं कि क्यों ना हम ये एक पेड़ ले चलें यहाँ से, तो द्वारका में इसको लगा देंगे और वहाँ भी बढ़िया पारिजात के अच्छे अच्छे जो हैं वो फूल होंगे, तो हम रोज उनको देख पाएंगे, निहार पाएंगे, इतनी सुंदर उनकी सुगंध है। तो भगवान बोलते हैं ठीक है, एक उखाड़ के रख लो अपने पास। जैसे ही वो उखाड़ने के लिए जाते हैं, इंद्र आ जाते हैं, उनको रोकते हैं और लड़ाई जो है वो आरंभ हो जाती है। किसके बीच? इंद्र के बीच और श्री कृष्ण के बीच। तो वहां पर कृष्णा बुक अगर आप पढ़ेंगे तो srila prabhupada ने बहुत अच्छी कमेंट्री लिखी है उसमें। वो कहते हैं कि यही इंद्र है, अभी हाथ जोड़ के आया था नीचे, यही इंद्र है जिसने अभी अपने मुकुट को भगवान के पैरों से लगाया था और thank you बोला था कि आपने जो है हमको बचा लिया, और यही सेम व्यक्ति है और अभी लड़ने लगा। बोले क्या कमी है इस व्यक्ति में? बोले इस व्यक्ति में एक चीज की कमी है और उसको कहते हैं Gratitude. तो ये जो एटीट्यूड ऑफ Gratitude है, दूसरे के प्रति ये भाव कि आपने मेरे लिए कुछ अच्छा किया था तो मैं उसको याद रखूंगा, संस्कृत में इसको कहते हैं कृतज्ञता, और इसके विपरीत जो होता है उसको कहते हैं कृतघ्नता। तो Gratitude क्या है? Gratitude ये है कि वो जो ऑनर, वो रिस्पेक्ट हमें किसी ने दिया था, वो जो हमारे लिए कोई फेवर किसी ने किया था, किस किस ने किया था, चाहे वो बहुत सिंपल सा फेवर हो और सिंपल सा व्यक्ति हो, चाहे वो बहुत महान व्यक्ति हो और बहुत बड़ा फेवर हो, उसको रिकॉग्नाइज करना, उसको अप्रिशिएट करना और उसको याद रखना। ये सब क्यों करना? ये सब इसलिए करना कि वो जो हायर पर्पस है हमारा, उस हायर पर्पस के लिए जिस जिसने हमारी जो जो सहायता की है, उसके लिए हमेशा ये भाव रखना कि अगर ये पर्टिकुलर व्यक्ति ऐसा नहीं करता तो मैं कहाँ होता। भक्ति में जब हम आते हैं तो हमें कई बार लगता है कि मैं तो अपने प्रयासों के कारण भक्ति में आ गया हूँ, और कई बार ये भी लगता है कि मैं अपने प्रयासों के कारण भक्ति में टिका हुआ हूँ। लेकिन ये दोनों सोच वैसी सोच है जैसे इंद्र की सोच है, जिसको लगता है कि यहाँ का राजा मैं हूँ, मेरे से पूछे बिना यहाँ से कोई भी चीज़ हिलेगी नहीं, चाहे स्वयं भगवान ही क्यों ना आ जाए, उनको पहले मेरे से परमिशन लेनी पड़ेगी। तो ये जो भाव है कि ये अहंकार, ये चीज़ मेरी है, मुझे बिलोंग करती है और मेरे बिना ये आगे नहीं बढ़ेगी, या मेरे बिना कोई इसका सेवन नहीं कर सकता, भोग नहीं कर सकता, ये बहुत ही गलत है। और जब ये भाव आ जाता है अहंकार का, जैसे ही अहंकार का भाव आता है, कर्तापन का भाव आता है, हमारी भक्ति समाप्त हो जाती है। इसलिए बहुत आवश्यक है कि हम अपने हृदय में कृतज्ञता का भाव हमेशा रखें। वैसे तो हर बात के लिए रखें, भौतिक जीवन में भी रखें, लेकिन भक्ति के जीवन में ये कृतज्ञता का भाव सबसे महत्वपूर्ण है। हमें हमेशा याद रहना चाहिए कि वो पहला व्यक्ति कौन था जो हमें भक्ति में लेकर आया था, वो पहला व्यक्ति कौन था जिसने हमें bhagavadgita दी थी, वो पहला व्यक्ति कौन था जिसने हमें bhagavadgita समझाई थी, वो व्यक्ति कौन था जिसके कारण मैं आज भी भक्ति में टिका हुआ हूँ। कई बार हम भूल जाते हैं, कई बार तो ऐसा होता है कि बहुत सालों की दीक्षा के बाद व्यक्ति गुरु महाराज को भी उस भाव से देखना भूल जाता है कि ये एक महान व्यक्तित्व हैं और इन्होंने मेरे सारे कर्म अपने ऊपर लिए हैं। ये भी भूल जाते हैं कि मेरा जीवन में अगर कुछ भी अच्छा होगा तो गुरु महाराज और भगवान के कारण होगा। हमारा जो अहम है और हमारा ये जो भाव है कि मैं करता हूँ इसलिए होता है, यही तो सबसे बड़ी रुकावट है। और ये रुकावट कब हटती है? जब हम रोज इस बात की प्रैक्टिस करते हैं कि yes, if I am doing something, I am able to do that because of so many people's help, including our family members. अगर हमारे घर वाले हमारी सहायता ना करें तो क्या हम एक भी दिन भक्ति कर सकते हैं? और जो अगर कोई घर में ना रह रहा हो, मंदिर में रह रहा हो, तो क्या मंदिर के उसके फ्रेंड्स, सारे ब्रह्मचारी सारी उसकी हेल्प ना करें तो वो क्या एक कदम भी भक्ति में आगे बढ़ सकता है? तो भक्ति जो है वो सामूहिक कार्य है। भक्ति हमेशा तभी होगी जब हर कोई एक दूसरे की सहायता करेगा। सहायता किस बात में करेगा? सहायता इस बात में करेगा कि एक दूसरे की भक्ति हम कैसे बढ़ा सकते हैं। इसीलिए हमको ये याद रखना है कि हमारा भक्ति का जो जीवन है, इस बात को बहुत ध्यान से समझिए, हमारे भक्ति का जीवन जो है वो जीवन हमें भक्ति का किसने दिया? हमारे भक्ति का जीवन हमें गुरु महाराज ने दिया। अगर हम गुरु महाराज को उस पिक्चर से बाहर निकाल दें, srila prabhupada को उस पिक्चर से बाहर निकाल दें, तो हमारी भक्ति मृत हो जाएगी। हमको ये जरूर लगता है कि मैं अपने एंडेवर से प्रयास कर रहा हूँ इसलिए मैं भक्ति में आगे बढ़ रहा हूँ, लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं है। गुरु महाराज वो वाया मीडिया है, srila prabhupada वो मीडिया है जिससे वो कृपा जो है वो बहती हुई हमारे तक आ रही। अगर हम जिस दिन उनके लिए थैंकलेस हो जाएंगे और जिस दिन हमको लगने लगेगा उनकी हमें आवश्यकता नहीं, हम तो भक्ति में उनसे भी आगे निकल गए हैं और हमें उनसे ज़्यादा भाव आने लगे हैं भक्ति में, उस दिन हमारी भक्ति की प्रोग्रेस पूरी तरह से ठप पड़ जाएगी। इसीलिए बहुत आवश्यक है, जैसे हम इवन bhagavadgita में देखें तो bhagavadgita में कई जगह भगवान इस बात को कहते हैं कि वो व्यक्ति जो अपने आप से अंतर मन से प्रसन्न रहता है, वो व्यक्ति जो अंदर ही अंदर जो है वो हमेशा Gratitude का भाव रखता है, वो ही परफेक्ट योगी है। परफेक्ट योगी कौन है? परफेक्ट योगी वो है यद इच्छा लाभ संतुष्टो द्वंद्वातीतो विमत्सरा। तो थोड़ी सी भी कोई लाभ हो जाए तो उससे संतुष्ट हो जाए और द्वंद्व में ना पड़े कि ये लाभ कहाँ से आया, मेरे करने से आया क्या? नहीं, मेरे करने से नहीं आया, ये लाभ आया भगवान की कृपा से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ये लाभ कहाँ से आया, भगवान की कृपा से आया। और भगवान की कृपा कहाँ से आई? गुरु महाराज के थ्रू आई। इसलिए भक्ति में जो भी मैं आगे प्रगति कर पा रहा हूँ वो किसके कारण हो रही है? गुरु महाराज के कारण हो रही है। तो ये अगर एटीट्यूड हमारा रहे Gratitude का, ये जो कृतज्ञता का भाव रहे गुरु महाराज के लिए, srila prabhupada के लिए, तभी भक्ति में हमें संतुष्टि भी मिलेगी। अदरवाइज क्या होगा, भक्ति में हमारी संतुष्टि भी चली जाएगी। तो ये प्रभुपाद जब ये यद इच्छा लाभ संतुष्टों को समझाते हैं, 4th chapter का श्लोक है ये, तो वहां पे वो तात्पर्य में बहुत बड़ी बात लिखते हैं कि एक्चुअली यद इच्छा लाभ संतुष्टो द्वंद्वातीतो विमत्सरा, ये किसमें दिखेगा? उसमें दिखेगा जिसको पूरी तरीके से भगवत ज्ञान प्राप्त हो गया। तो अगर हमें उस स्तर पे जाना है कि पूरा भगवत ज्ञान हमें प्राप्त हो गया है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है कि हम समझें कि कृतज्ञता हमारे हृदय में नेचुरली आना चाहिए। कई बार क्या होता है, हम भक्तों के संग में रहते हैं तो कॉपी करने लगते हैं, तो वो सबका हाथ जोड़ रहे हैं तो हम भी हाथ जोड़ने लगते हैं, वो सबके लिए दंडवत कर रहे हैं तो हम भी करने लगते हैं। लेकिन वो दंडवत में बस एक्चुअली पूरा हमारा सबमिशन नहीं है, क्योंकि मन हमारा अभी भी कन्विंस नहीं हुआ है। बाहरी तौर पे बॉडी के लेवल पे दंडवत हो रहा है, मन अभी भी हमारा थोड़ा सा दूर है, हमारा अभी भी ईगो जो है वो खिंचा हुआ है कि नहीं ये तो वो व्यक्ति है ना जिसने मुझे 2 दिन पहले ध्यान नहीं दिया था, या 2 दिन पहले मैंने जैसा बोला था ऐसा नहीं किया था। तो ये जो भावना आ जाती है हमारे मन में जब हम समूह में कार्य करते हैं, यही हमारी एक्चुअली भक्ति का बहुत बड़ी रुकावट बन जाती है। तो हर दिन हम सोच सकते हैं जीवन जीते समय दो तरीके से। एक तरीका है कि जो कुछ भी हो रहा है मैं हर बात के लिए कृतज्ञ हूं, और दूसरा तरीका है कि जो कुछ भी हो रहा है मैं किसी भी बात के लिए किसी के प्रति कोई कृतज्ञता ज्ञापित नहीं करता, क्योंकि ये तो मेरे कारण हो रहा है। और यही अंतर है एक असुर और सुर। ये अंतर क्या है, इसको बहुत आसानी से हम समझ सकते हैं। असुर को हमेशा लगता है कि मेरे कारण हो रहा है, और सुर जो व्यक्ति है उसको हमेशा लगता है कि भगवान के कारण हो रहा है। वो सब कुछ भगवान को अर्पित करके करता है, और असुर को लगता है कि सब कुछ मेरी फिजिकल या मेंटल एबिलिटीज के कारण हो रहा है। तो सुर कौन है? जो भगवान के सुर में सुर मिलाता है वो सुर है, और असुर कौन है? जो भगवान के सुर से अलग गाना बजाता है।
तो हम जब भी कोई डाउट आए तो हमें देखना चाहिए कि हम भगवान के सुर से सुर मिला रहे हैं कि नहीं मिला रहे हैं, हम गुरु महाराज के सुर से सुर मिला के बात कर रहे हैं कि हम अपनी डपली अपना राग गा रहे हैं। इसीलिए अगर हम आज का श्लोक जिसके आधार पे हम आज की चर्चा करेंगे उसको लें bhagavadgita का, तो वो है 4th chapter का 34th श्लोक। अभी जो हमने चर्चा की विमत्सरा, वो है 4.22, और अब हम आ गए, और अगर आगे बढ़ेंगे 4th chapter में तो एक श्लोक आता है 4.34। आप में से कोई इस श्लोक को पढ़ना चाहेगा?
Hare Krishna प्रभु जी।
Hare Krishna प्रभु जी। जी प्रभु जी पढ़िए।
तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिनस्तत्त्वदर्शिनः। Hare Krishna प्रभु
Hare Krishna Prabhu ji, thank you so much. कोई और पढ़ना चाहेंगे?
Hare Krishna Prabhu जी।
तो
Hare Krishna माता जी। माता,
तद्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानं ज्ञानिस्तत्त्वदर्शिनः।
Thank you माता जी। और कोई पढ़ना चाहेगा?
Hare Krishna प्रभु जी।
जी माता जी पढ़िए।
तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानं ज्ञानिनस्तत्त्वदर्शिनः।
Thank you माता जी।
Hare Krishna प्रभु जी।
Hare Krishna. कोई हिंदी में इसका अर्थ पढ़ना चाहेगा?
जी प्रभु जी।
जी जी पढ़िए पढ़िए प्रभु जी।
तुम गुरु के पास जाकर कर जिज्ञासा।
आप लोग को आवाज आ रही है? देख रहा हूँ, नहीं वो फिर लॉग इन हो रहा, कुछ प्रॉब्लम।